अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कैसे हैं आप सब लोग? होपफुली आप सब खैरियत से होंगे और आप देख रहे हैं आप सबका अपना चैनल budgiesparrotsinformation, जहां मैं लेके आती हूं आपके लिए और आपके लव बर्ड्स के लिए बहुत ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोस। होपफुली आपको मेरी वीडियो से बहुत ही फ़ायदा हासिल हो रहा होगा और आप भी वही गाइडलाइन हासिल करना कर रहे होंगे और जो आप हासिल करना चाह रहे थे, जो नॉलेज आप आपके पास नहीं थी पहले वो अब आपको मिल रही होगी अपने बर्ड से रिलेटेड और उनकी केयर से रिलेटेड। तो व्यूवर्स, आज मैं बात करने जा रही हूँ समर सीज़न के बारे में कि समर सीज़न में अपने हम अपने बर्ड्स को कैसे ठंडा रख सकते हैं, मीन्स कि कैसे हम उन्हें सर्वाइव करने की तरफ ला सकते हैं। कि बहुत से लोगों के साथ ये इशू आता है कि समर सीज़न में उनके बर्ड्स बीमार पड़ना शुरू हो जाते हैं, एट द एंड वो एक्सपायर हो जाते हैं या वो सर्वाइव नहीं कर पाते हैं। तो उसकी क्या वजूहात है या उससे आपने कैसे बचना है, ये मैं आपको बताऊंगी आज की वीडियो में। प्लीज़ मेरी वीडियो के एंड तक वॉच कीजिएगा और उसके साथ साथ मैं न्यू आने वाले व्यूवर्स से यही कहूँगी कि अगर आपको मेरी वीडियोस पसंद आती है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा। उसके साथ साथ बेल आइकन का बटन भी ज़रूर प्रेस करें ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो सबसे पहले आपको मिले। आपको और अपना टाइम वेस्ट किए बिना ही हम आ जाते हैं आज के टॉपिक की जानिब, जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है हर शख्स के लिए जो भी बर्ड्स पालने का शौक़ रखता है या जिसने बर्ड्स पाले हुए हैं घर पे। अगर आपका सेटअप आउटडोर है तो आपको बहुत ज़्यादा केयर की ज़रूरत है, क्योंकि आउटडोर सनलाइट डायरेक्टली आपके बर्ड्स को इफ़ेक्ट करती है, उन पे पड़ती है, तो वहाँ पे जो हीट का लेवल है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, ह्यूमिडिटी लेवल बहुत ज़्यादा हो जाता है। तो आपने अपने बर्ड्स को हीट स्ट्रोक से बचाना है और डायरेक्ट लगने वाली गर्म हवा से भी बचाना है। तो व्यूवर्स, गर्मी गर्मी से आपके बर्ड्स बहुत जल्दी बीमार पड़ते हैं, ना सिर्फ वीक होते हैं, खाना पीना छोड़ जाते हैं, उसके साथ साथ जब उन्हें डिहाइड्रेशन होती है तो पानी की कमी की वजह से उन्हें लूज़ मोशन का इशू आता है, तो जिसकी वजह से आपके बर्ड्स आहिस्ता आहिस्ता एक्सपायर होना शुरू हो जाते हैं। तो आपने इस टाइम पे क्या करना है कि अपने बर्ड्स को जो भी गर्म चीज़ें हम विंटर सीज़न में अपने बर्ड्स को दे रहे थे, मैं हमेशा कहती हूँ कि आपने उनकी डाइट में थोड़ा रद्दबदल करना होता है जैसे ही सीज़न चेंज होता है। तो यहाँ पे जब अब गर्मियों का सीज़न स्टार्ट हो चुका हुआ है तो आप वो तमाम गर्म चीज़ें अपने बर्ड्स को देना बंद कर देंगे। बंद क्या, कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जिनकी हम क्वांटिटी बहुत कम कर देते हैं, जहाँ हम वीक में थ्री से फोर डेज़ दे रहे थे, अब हम वन डे पे आ जाएंगे कि इतना हमें चेंज कर देना है और उसकी क्वांटिटी को भी हमने बहुत कम कर देना है। जैसे कि हम एग दे रहे थे वीक में हम दो से तीन रोज़ दे रहे थे, तो अब हमने वीक में जस्ट एक बार एग देना है। अगर हम अपनी बर्ड्स की क्वांटिटी के हिसाब से एक बॉयल एग को क्रश करके और उसमें डिफरेंट और चीज़ें मिक्स करके, चाहे आप बॉयल्ड राइस में दे रहे हैं, चाहे आप जिस चीज़ में भी दे रहे हैं, तो हम उसकी क्वांटिटी को टू से एक तक ले आएंगे, वन तक ले आएंगे या वन से हम हाफ तक ले आएंगे, क्योंकि उसकी क्वांटिटी को भी हमें कम करना है। लेकिन देना ज़रूर है क्योंकि एग फूड जो है ना आपके बर्ड्स के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। मैं ऐसा तो नहीं कहीं कहूँगी कि आप बिल्कुल ही देना बंद कर दें कि उसकी तासीर गर्म है, लेकिन ये उनको कैल्शियम और प्रोटीन प्रोवाइड करता है, तो जो कि उनके लिए नहायत ज़रूरी है। तो आप इसे देंगे ज़रूर, लेकिन कम करके। उसके साथ साथ जो पालक है, ये तमाम ये चीज़ें आप बिल्कुल कम कर देंगे।
क्योंकि आपके बर्ड्स के लिए ये बहुत ज़्यादा गर्म होती है तो उनको गर्मी लगने की वजह बनती है। तो व्यूअर्स, इसके साथ साथ जो धनिया है, कोरिएंडर जिस तरह जित जैसा भी आपको मिले और आप अपने बर्ड्स को ज़रूर दें। जैसे कि ग्रीन आजकल अवेलेबल है हर जगह पे, तो आप अपने बर्ड्स को इसके पत्ते वो बहुत शौक़ से खाते हैं, मीन्स कि कोरिएंडर लीव्स, तो आप अपने बर्ड्स को ज़रूर प्रोवाइड करें क्योंकि ये उनको ठंडा रखता है। उसके साथ साथ जो तरबूज़ है आजकल मार्केट में अवेलेबल है, अपने बर्ड्स को ज़रूर दें, वो बहुत शौक़ से भी खाते हैं और ठंडे भी से हैं, एक तरह से आपके बर्ड्स को डिहाइड्रेशन से बचाता है, उनकी बॉडी को हाइड्रेट रखता है, तो अपने बर्ड्स को ज़रूर प्रोवाइड करें। उसके साथ साथ कुछ आप घर पे ऑर्गेनिक फार्मूलाज तैयार करके अपने बर्ड्स को दे सकते हैं, जिसमें डिफरेंट किस्म की हर्ब्स आप डाल के अपने बर्ड्स को दें, जैसे कि मोरिंगा है, मोरिंगा लीव्स हैं, ये आप अपने बर्ड्स को दें। जो तमाम वो चीज़ें, तमाम वो हर्ब्स जो ठंडी होती हैं, जो आपके बर्ड्स के लिए आप अपने बर्ड्स को दे सकते हैं, ताकि आपके बर्ड्स को गर्मी से बचाया जा सके। जैसे स्ट्रॉबेरी है, तरबूज है और एप्पल है, ऑरेंजेस हैं, इन तमाम चीज़ों को मिक्स करके आप एक उनके लिए मिक्सचर बनाएं, चाहे सॉफ्ट फूड की फॉर्म में हो, चाहे आप ड्राई फॉर्म में अपने बर्ड्स को दें, लेकिन अपने बर्ड्स को दें ज़रूर, ताकि आपके बर्ड्स हेल्दी भी रहें, उनको तमाम तमाम जो उनकी बॉडी रिक्वायरमेंट न्यूट्रिएंट्स हैं वो मिलते रहें, ताकि वो सर्वाइव करने के काबिल हो सके, उनका इम्यून सिस्टम है वो बहुत बूस्ट हो जाए कि वो जो गर्मी है उन्हें इफ़ेक्ट ना करे और वो मौसम से लड़ने की उनके अंदर एक जो इम्यूनिटी है वो बन सके। तो व्यूअर्स, उनका इम्यूनिटी सिस्टम जो स्ट्रॉन्ग करना है वो उनकी डाइट ने करना है, वो डिपेंड करता है कि आप उन्हें दे क्या चीज़ रहे हैं। जितने भी न्यूट्रिएंट्स मतलब कि उनकी बॉडी की रिक्वायरमेंट है वो तमाम के तमाम आप प्रोवाइड करते हैं, तो आपके बर्ड्स बीमारियों से लड़ने के लिए ज़ाहिर सी बात है उनमें एक इम्यूनिटी लेवल जो उनका है वो मज़ीद बूस्ट होता जाएगा, तो आपके बर्ड्स कभी भी बीमार नहीं पड़ेंगे। तो आप सबसे पहले तो अगर अपने बर्ड्स को तमाम हर्ब्स दे रहे हैं, कोरिएंडर लीव्स दे रहे हैं, तरबूज दे रहे हैं, उसके साथ साथ आप पानी अपने बर्ड्स को दे रहे हैं। पानी आपने इतना खुला दे रहे हैं कि वो बार बार शॉवर कर सके, आपने पानी बार बार चेंज करते रहना है। और उसके साथ साथ आप पानी में ओ आर एस मिक्स करके दे सकते हैं। उसके अलावा आप ग्लूकोज़ मिक्स करके दे सकते हैं, जो कि आपके बर्ड्स के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि उनकी बॉडी को डिहाइड्रेशन से बचाएगा और मिनरल्स, ऐसी वो तमाम चीज़ें जिनसे मिनरल प्रोवाइड हो आपके बर्ड्स को, वो आप तमाम की तमाम ला के देंगे तो आपके बर्ड्स हेल्दी रहेंगे। तो व्यूअर्स, ये थी मेरी आज की वीडियो। होपफुली आपको बहुत पसंद आई होगी और आप जान पाए होंगे किस तरह से आपने अपनी बर्ड्स की केयर करनी है समर सीज़न में उन्हें सर्वाइव करवाने के लिए। अगर आप अपने बर्ड्स को तमाम की तमाम हर्ब्स दे रहे हैं, तमाम की तमाम इस तरह के ऑर्गेनिक फार्मूलाज यूज़ करवा रहे हैं कि आपके बर्ड्स को किसी एसी की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आपने उनका सेटअप इस तरह से किया हुआ है कि उनको डायरेक्ट धूप नहीं लगती। अगर आउटडोर है तो आप उसको कम्प्लीटली कवर कर लें कि चाहे वो जिस तरह की ग्रीन कपड़े के साथ, ताकि वो डायरेक्टली धूप उनकी जो केस को ना लगे या जो भी आप जिस कॉलोनी जो भी आपने बनाई हुई है उसको ना लगे। और उसके साथ साथ आपने वहाँ पे ऐसे कूलर्स का भी एक अरेंज किया हुआ है, अगर आपके लिए अफोर्डेबल है कि आपके बर्ड्स को गर्मी ना लगे, क्योंकि बहुत ज़रूरी है। जैसे कि लाहौर में इस टाइम टेम्परेचर बहुत ज़्यादा बढ़ चुका हुआ है, गर्मी दिन ब दिन बहुत ज़्यादा शिद्दत इख्तियार करती जा रही है, तो आपके बर्ड्स को भी उसी हिसाब से केयर की ज़रूरत है। तो माइंड में रखिएगा, एहतियात हमेशा इलाज से बेहतर है कि आपको दोबारा किसी बड़ी मुश्किल का सामना ना करना पड़े। होपफुली आपको मेरी वीडियो बहुत पसंद आई होगी। मुझे अपनी दुआ में याद रखिएगा, अपना ढेर सा ख्याल रखिएगा। मिलते हैं आपसे किसी नई वीडियो में किसी नई इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।